नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और इसी सिलसिले में हम लोगों ने पूर्व प्रश्न पत्रों से बहुत सारे प्रश्न देखे हुए हैं। आज हमारी चर्चा का विषय है यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। अगर आप छत्तीसगढ़ माध्यम, छत्तीसगढ़ बोर्ड और हिंदी माध्यम के हैं तो आपके लिए Abhipsa एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी प्रकार के सभी विषयों पर और 10वीं और 12वीं बोर्ड के लिए जो है परीक्षा की तैयारी हम करा रहे हैं। लेकिन यदि आप cgbse वाले छात्र हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बात बिल्कुल ध्यान में रखें और वो ये है कि यंग के डबल स्लिट का जो एक्सपेरिमेंट है वह मतलब उसका जो डेरिवेशन है वह आपके सिलेबस से काट दिया गया है। इसका मतलब ये है कि अब की बार यदि आपसे प्रश्न पूछा जाए तो वो यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में या तो आपसे आंकिक प्रश्न पूछा जाएगा या तो फिर उससे जुड़े हुए कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे और या फिर जो है आपके लिए दूसरे डेरिवेशंस हैं। लेकिन ये कहानी किसके लिए सही है? cgbse के छात्रों के लिए। छत्तीसगढ़ बोर्ड वाले छात्रों के लिए अभी भी यंग स्लिट डबल यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट वो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक बना हुआ है और इसकी पूरी पूरी संभावनाएं हैं कि आपसे इस डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाएं आपकी परीक्षा में। तो आप छत्तीसगढ़ बोर्ड वाले हैं, आप cgbse वाले हैं, आप कोई भी हैं, ये डेरिवेशन आप जब देखेंगे तो आपको इसके बारे में कुछ गहराई से जानकारी मिलेगी और इसका फ़ायदा आपको ज़रूर आपकी परीक्षा में होगा। तो जल्दी से पेन कॉपी उठाकर तैयार हो जाएं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और आइए बढ़ते हैं हमारी बातचीत के दौरान। चलिए, तो यहाँ पर जो है यंग का द्विस्लिट एक्सपेरिमेंट है। यहाँ पर जो है ये पहला सेटअप है जिसमें आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी और आइए देखते हैं कि ये चीज़ें क्या हैं। सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर जो है हमारे पास में कोई प्रकाश का स्रोत होगा और इस प्रकाश के स्रोत से जो है क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो है एक वर्णी प्रकाश की किरण निकल रही है। एक वर्णी प्रकाश किरण जो है रखने का फायदा ये है कि हमको साफ और स्पष्ट जो है फ्रिंजेस जो है नज़र आते हैं। अब ये पूरा एक्सपेरिमेंट, इसका उद्देश्य क्या है? इस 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 पूरे प्रयोग का उद्देश्य है प्रकाश की तरंग प्रवृत्ति को सिद्ध करना। अब यहाँ पर से जो भी प्रकाश किरण आएगी उसकी चाहे जो भी दूरी हो, लेकिन यहाँ पर आपको द्वितीयक का स्रोत नजर आएगा, मतलब यहाँ पर सेकेंडरी वेवलेट्स बनेंगे। और यहाँ अगर आप ध्यान से देखते हैं तो ये एक ही स्रोत जो है वो जब यहाँ पहुंचेगा तो यहाँ पर एक द्वितीयक स्रोत और यहाँ पहुंचेगा तब यहाँ पर एक द्वितीयक स्रोत नजर आएगा। इसका फायदा ये होगा कि हमको जो है कला संबद्ध यानी कि ऐसी जो है किरणें मिलेंगी जो कला संबद्ध हो। इनमें जो है पथांतर और इनमें जो है फेज में अंतर हो सकता है, लेकिन इनकी जो है आवृत्ति एक जैसी है और इसके साथ साथ यह क्योंकि एक ही स्रोत से निकाले गए हैं इसलिए यह कला संबद्ध स्रोत की भांति व्यवहार करेंगे। ये तरीका जो है आपसे क्या पूछा जाएगा, पहला प्रश्न ये है कि कला संबद्ध स्रोत किसे कहते हैं, दूसरा कला संबद्ध स्रोत होने के लिए आवश्यक शर्तें क्या-क्या हैं, तीसरा व्यतिकरण पैटर्न प्राप्त करने के लिए कला संबद्ध स्रोतों का होना आवश्यक क्यों है। ये सारे प्रश्नों का उत्तर हम ऑलरेडी दे चुके हैं। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है आपको बहुत सारी जो है तरंगें नज़र आ रही हैं, वेवलेट्स नज़र आ रहे हैं और इन तरंगाग्रों के माध्यम से जो है ये तरंगें आगे बढ़ती हैं। यहाँ पर आप क्या देखेंगे कि इन तरंगों के, क्योंकि ये अलग-अलग तरंगें हैं, इसलिए इन तरंगों के पहुँच किसी भी स्थान विशेष पर पहुँचने के अनुसार जो है यह तय होता है कि वहाँ पर हमको व्यतिकरण जो है संपोषी मिलेगा या फिर विनाशी मिलेगा, क्योंकि जो है यहाँ पर दोनों किरणें एक बराबर दूरी चलकर इसके मध्य भाग पर पहुँचेंगी, इसलिए यहाँ पर हमको एक संपोषी व्यतिकरण मिलेगा। लेकिन इनके बीच में जो है व्यतिकरण की दो शर्तें क्या हैं भाई, यदि आप में व्यतिकरण में जो है इनके बीच का कोण जो है वो शून्य डिग्री है, तब यहाँ पर आपको संपोषी व्यतिकरण मिलता है, संपोषी व्यतिकरण मिलता है। और संपोषी व्यतिकरण के लिए जो है संपोषी व्यतिकरण, ठीक है, और जब आपको संपो-, संपोषी व्यतिकरण मिलता है तो इन दोनों के जो है आ, जो एम्पलीट्यूड हैं वो जुड़ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है इनकी आ, इनकी इंटेंसिटी यानी कि इनकी तीव्रता भी जुड़ जाती है और इस तरीके से जो है हमको जो है यहाँ पर तीव्रता और पैटर्न दोनों चीज़ें नज़र आती हैं। विनाशी, अब इसके लिए जो है अगर तरंग दैर्ध्य के हिसाब से जो है सोचा जाए तो संपोषी तर-, संपोषी व्यतिकरण के लिए हमारे पास में आवश्यक शर्तें हैं कि जो पथांतर है यानी कि पाथ डिफरेंस है वो एन लैम्डा के बराबर हो। लेकिन यहाँ पर विनाशी व्यतिकरण की भी जो है कंडीशन आएगी और वो कंडीशन ऐसी होगी जहाँ पर दोनों के दोनों जो इनके एम्पलीट्यूड हैं वो जो है जुड़ने की बजाय क्या हो जाएंगे, जुड़ने की बजाय घट जाएंगे। यहाँ पर जो है इनके दोनों के जो है तीव्रताएं भी जुड़ने की बजाय, तीव्रताएं भी जुड़ने की बजाय घट जाएंगी, ठीक है, और घट जाएंगी और, और जो है हमें यहाँ पर जो है डार्क फ्रिंजेस यानी कि डार्क फ्रिंजेस यहाँ पर मिलेंगे। अब ये दोनों जो है समीकरण हम लोगों ने ध्यान दे दिया, हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट की जो है पूरी बातें समझ ली। एक एक करके जो है हम यहाँ पर जो प्रेक्षण प्राप्त होते हैं उसे हम देखते हैं। अब प्रेक्षण से जुड़े हुए इस पेज से जुड़े हुए जो है हमको जो है सवाल पूछे जाएंगे। पहला है कि एकांतर क्रम में चमकीली और काली पट्टियां दिखाई देती हैं और जिन्हें हम क्या कहते हैं, दीप्त और अदीप्त फ्रिंज कहते हैं। एकांतर क्रम में दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों के समूह को व्यतिकरण प्रतिरूप कहते हैं। तो आपसे यहाँ पर अगर पूछा जाता है कि व्यतिकरण प्रतिरूप किसे कहते हैं, तो यहाँ आपका उत्तर है। उसके बाद में प्रत्येक दीप्त फ्रिंज की तीव्रता एक समान होती है। कहाँ? यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में जहाँ हम व्यतिकरण देख रहे हैं वहाँ तीव्रता एक समान होती है। जब हम देखेंगे कि यहाँ पर विवर्तन देखेंगे तब वहाँ पर तीव्रताएं एक समान नहीं होती हैं। दूसरी बात यह है कि प्रत्येक अदीप्त फ्रिंज की तीव्रता भी एक समान होती है, जब कोई लगभग शून्य होती है, और समस्त दीप और अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई भी एक समान होती है। अब आपसे अगर कुछ कहीं पूछा गया कि विवर्तन और व्यतिकरण में अंतर बताएंगे, तो वहां पर आप जो है ये सारी चीज़ें बोल सकते हैं कि विवर्तन में जो है हम क्या करते हैं, विवर्तन में जो है हमको दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई एक समान नहीं मिलती, जबकि व्यतिकरण में मिलती है। यहाँ पर जो है इनकी तीव्रता भी एक समान नहीं होती, जबकि व्यतिकरण में होती है। यहाँ पर दो स्लिटों का उपयोग कर किया जाता है, जबकि वहाँ पर एक ही स्लिट से काम चलाया जाता है। ये सारी चीज़ें समझने के बाद में आप जो है वास्तव में उसको किस प्रकार से देख पाएंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देखिएगा कि ये जो है दीप्त फ्रिंजें हैं और इनके बीच में जो है व्यतिकरण में अदीप्त फ्रिंजें भी आपको नजर आ रही हैं। आगे बढ़ेंगे तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि यहाँ यह हमारा मुख्य स्रोत है जिससे एक वर्णी प्रकाश की किरणें आगे बढ़ रही हैं और वह एस वन और एस टू से टकराने के बाद में नए तरंगे उत्पन्न करती हैं और यही नई तरंगे जो हैं आगे जाकर व्यतिकरण के प्रारूप को या व्यतिकरण के स्ट्रक्चर को पैदा करती हैं। ठीक है, इनके बीच में ये जो कैपिटल डी नजर आ रहा है यह दोनों पर्दों के बीच की दूरी है, जबकि यहाँ पर जो है अगर आप देखेंगे तो ये वाली दूरी को हम स्मॉल डी से प्रदर्शित करते हैं जो दोनों फ्रिंजों के बीच की दूरी है। आगे बढ़ेंगे तो हमको यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है कि क्योंकि यहाँ पर जो है एक समान लंबाई, यहाँ पर जो है एक हमको समद्विबाहु त्रिभुज नज़र आ रहा है, या अगर आप ऐसे देखना चाहें तो हमारे पास में पहला त्रिभुज ये हो गया और दूसरा त्रिभुज ये हो गया। इन दोनों त्रिभुजों की दोनों भुजाएं जो है समरूपता के कारण एक बराबर होंगी और इसके कारण जो है इन यहाँ पर जो जो तरंगे जो है उठ रही हैं उन तरंगों के यहाँ इस बिंदु पर पहुँचने पर उनमें कोई भी पथ अंतर नहीं होगा। इस कारण यहाँ पर दीप्त फ्रिंज प्राप्त होती है जिसे हम सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज कहते हैं। इसके बाद में इसके दोनों ओर जो है हम रैंडमली कोई पॉइंट ले लेंगे, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर लिया है P, और यहाँ पर पहुँचने वाले, तो देखिए यहाँ पर S1 से पहुँचने वाला प्रकाश और S2 से यहाँ पर पहुँचने वाला प्रकाश, इन दोनों तरंगों के बीच में एक पथांतर होना संभव है और इसी आ, इसी ऑब्जर्वेशन या इसी प्रेक्षण के दम पर हम ये निष्कर्ष पहुंचा पाएंगे कि कहाँ पर हमको जो है दीप्त और कहाँ पर हमें अदीप्त फ्रिंजें नजर आएंगी। आगे देखिए कि यहाँ पर जो है हम लोगों ने दोनों फ्रिंजों के बीच की दूरी डी ले ली है और यदि हम जो है यहाँ पर जो है लंबवत रेखाएं खींचें तो हमें यहाँ पर की भी दूरी जो है डी ही नज़र आएगी। ठीक है, इस डी दूरी में यहाँ पर हम इसको डी बाई टू और यहाँ पर भी हम इसको डी बाई टू मान सकते हैं। और जो बिंदु हम लोगों ने P जहाँ पर हम दीप्त या अदीप्त फ्रिंजों के लिए गणना करने वाले हैं उसकी दूरी जो है ये जो मध्य वाली रेखा है उससे हम x दूरी मान लेते हैं। आगे हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है आ, हम क्या कर सकते हैं, तो हमको यहाँ पर जो है पी एस वन ये और पी एस टू ये, इन दोनों के बीच की जो है पथांतर के बारे में जानकारी चाहिए, तो उसके लिए हम आगे की गणनाएं करेंगे। देखिए अब यहाँ पर हमको क्या दिखाई देता है कि पथांतर में जो है हम दो तरीके अपना सकते हैं। पहला पी एस वन की लंबाई नापें और पी एस टू की लंबाई नापें और उनके बीच में जो है हम आ, दूरी नाप लें, या फिर हम यहाँ पर और क्या कर सकते हैं कि हम एस टू से एक लंबवत रेखा एस एस वन पर, मतलब जो है इस रेखा पर जो है एक लंबवत रेखा खींचेंगे। <coughs> क्योंकि ये कोण बहुत छोटा सा है इसलिए इस कोण को हम थीटा मान लेंगे और इस कोण को थीटा मानने के बाद में हमको यहाँ पर नजर आएगा कि ये लंबवत के बाद में पी एस वन और P S P M one इन दोनों की दूरी बराबर हो जाती है। तो हमको यहाँ पर पथांतर नज़र आता है, पथांतर हम यहाँ पर बोल सकते हैं ये हो जाएगा एम एस टू, ये पथांतर है। अब यहाँ पर जो है गणना के दूसरे जो है किताबों में अलग तरीके हो सकते हैं, हम जो है आसान वाले तरीके में जाएंगे और वो आसान वाला तरीका ये है कि हमको ये दूरी पता है कि ये पूरी दूरी क्या है, डी है, और हमको ये वाला, ये वाली दूरी पता करना है। हम देखेंगे कि जितना कोण यहाँ पर जो है थीटा यहाँ बन रहा है उतना ही कोण थीटा यहाँ पर बन रहा होगा और इस तरीके से जो है हम अगर अपने त्रिभुज S one S two M में जो है गणना करें तो हमको पता चलेगा कि साइन थीटा का मान हो जाएगा, साइन थीटा का मान हो जाएगा अभिलंब मतलब लंब, लंब बटा कर्ण। तो यहाँ पर लंब बटा कर्ण मतलब जो है यहाँ पर हो जाएगा एस टू एम और बटा कर्ण क्या है S one S two, S one S two. तो यहाँ पर हम लोग जो है बोल सकते हैं कि एस टू एम तो ये तो पाथ डिफरेंस है यानी कि पथांतर है, तो हम बोल सकते हैं पी डी बटा पी डी बटा ये वाला मान है d, तो पी डी बटा डी जो है साइन थीटा के बराबर हो गया। या हम बोल सकते हैं कि पथ डिफरेंस, पाथ डिफरेंस या पथांतर पी डी का मान हो जाएगा डी साइन थीटा। उसके बाद में जो है हम एक बड़े, आ, एक बड़े समकोण त्रिभुज की जो है यहाँ पर कल्पना करते हैं। ये समकोण त्रिभुज में हमें ये कोण जो है थीटा नज़र आ रहा है, ये कोण थीटा है, तो इसके लिए जब हम लोग जो है क्या निकालना चाहेंगे, इसके लिए जब हम साइन थीटा का मान, टेन थीटा का मान निकालेंगे तो ये टेन थीटा का मान जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ जो है टेन थीटा का मान हो जाएगा टेन थीटा बराबर आ, लंब बटा आधार, और ये हो जाएगा टेन थीटा बराबर यहाँ देखिए x और बटा आधार में कैपिटल डी आ गया। अब हमें ये भी जानना चाहिए कि हम यहाँ पर मान रहे हैं कि ये कोण बहुत ही छोटा कोण है, बहुत ही छोटा कोण मतलब यदि कोण का मान डिग्री में 10 डिग्री से कम हो तो ऐसी स्थिति में यदि कोण को हम रेडियन में नाप रहे हैं तब साइन थीटा का मान, साइन थीटा का मान थीटा के बराबर हो जाता है और कॉस थीटा का मान cos theta, sorry tan theta का मान, टेन थीटा का मान भी थीटा के बराबर हो जाता है, टेन थीटा का मान भी थीटा के बराबर हो जाता है। ऐसी स्थिति में हम ये बोल सकते हैं कि साइन थीटा और टेन थीटा दोनों का मान बहुत ही छो-, छोटे कोणों के लिए एक बराबर होता है। तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये x बटा डी, यहाँ साइन थीटा के बजाय जो है हम अगर x बटा डी डाल दें तो हमको पथांतर पी डी कितना मिल रहा है, हमको यहाँ पर पथांतर पी डी मिल रहा है डी, और यहाँ साइन थीटा के बजाय हम लोगों ने लिया x बटा डी। तो ये जो है कुल मिला के पथांतर के लिए हमारा सूत्र हो गया। आने वाले स्लाइड में आप देखेंगे कि पथांतर के लिए जो है हम लोगों ने अलग-अलग जो है यहाँ पर, अ, प्रयोग किए हुए हैं या बहुत सारे प्रयास किए हुए हैं, लेकिन हमको अंत में जो है पथांतर उतना ही मिल जाता है। अब पथांतर मिल जाने के बाद में हमको जो है यहाँ पर देखना पड़ेगा कि हमको दीप्त फ्रिंजें या फिर अदीप्त फ्रिंजें अलग-अलग दूरी पर पता चल रही हैं। मतलब ये है कि ये जो पथांतर है जिसका मान है x, एक्स डी बटा डी, ठीक है, तो ये जो है हमको निर्धारित करके बताता है कि हमको किस दूरी पर जो है, अ, दीप्त फ्रिंजें या किस दूरी पर x के किस मान के लिए दीप्त फ्रिंजें और x के किस मान के लिए अदीप्त फ्रिंजें मिलेंगी। लेकिन पथांतर का जो है अपना एक नियम है, यदि हमको दीप्त फ्रिंजें चाहिए, यदि हमें दीप्त फ्रिंजें चाहिए तो हमको जो है कैसा, अ, संपोषी, हमको संपोषी व्यतिकरण चाहिए होगा। और संपोषी व्यतिकरण के लिए हमारे पास में जो है सूत्र है कि वो एन लैम्डा के बराबर होना चाहिए, जहां लैम्डा क्या है, लैम्डा जो है उसका तरंग दैर्ध्य है। तो अगर एन लैम्डा संपोषी व्यतिकरण की शर्त है तो दीप्त फ्रिंज के लिए हमारे पास में नियम ये हो गया कि हमको एन लैम्डा जो है वो एक्स डी के ब-, एक्स डी बटा डी के बराबर होना चाहिए। और यहाँ से हम अगर एक्स का मान निकालें तो हमको एक्स का मान मिलता है एन लैम्डा कैपिटल डी और बटा स्मॉल डी। तो ये जो है एक दीप्त फ्रिंज के लिए जो है हमारी शर्त हो गई। अदीप्त फ्रिंजों के लिए जो है हमारी शर्त क्या है, अदीप्त फ्रिंजों के लिए पाथ डिफरेंस जो है वो अदीप्त के लिए, तो अदीप्त फ्रिंज के लिए पाथ डिफरेंस यानी कि पथांतर की शर्त ये है कि वो होना चाहिए लैम्डा बटा दो, लैम्डा बटा दो और यहाँ पर टू एन माइनस वन इसके बराबर होना चाहिए। तो हम जो है इसको किसके बराबर कर देंगे, इसको हम जो है एक्स डी बटा कैपिटल डी के बराबर कर देंगे और यहाँ से जो है हमको x का मान मिल जाएगा। X का मान कितना मिलेगा, तो ये हो जाएगा लैम्डा बटा दो, लैम्डा बटा दो, टू एन माइनस वन, यहाँ पर ऊपर में हमको कैपिटल डी और नीचे हमको स्मॉल डी मिल जाता है। इस प्रकार से हम लोगों ने दीप्त फ्रिंज और अदीप्त फ्रिंज प्राप्त करने के लिए शर्तें बना ली हैं। अब इन शर्तों के बेसिस में जो है हमको पथांतर पता चल गया कि वो एक्स डी बटा कैपिटल डी होता है। इसके बाद में दीप्त फ्रिंजों के लिए एन लैम्डा किसके बराबर होना चाहिए, एक्स बटा एक्स डी बटा कैपिटल डी के बराबर होना चाहिए। ये चीज़ें हम लोगों ने यहाँ देखी कि यहाँ पर देखिए कि एन लैम्डा जो है एक्स डी बटा डी के बराबर होना चाहिए और इस तरीके से हमको जो है एंथ दीप्त फ्रिंज के लिए जो है को एक सूत्र मिल गया कि एक्स एन का मान होना चाहिए एन डी लैम्डा बटा डी। अदीप्त फ्रिंजों के लिए हमारी शर्त है two n minus one lambda बटा दो होना चाहिए, जो कि हम लोगों ने यहाँ पर देखा। और उसके बाद में जो है हमको अंत में जो सूत्र मिलता है वो होता है two n minus one d lambda बटा टू डी। ये जो है एंथ अदीप्त फ्रिंजों के बारे में है। अब आप समझिए कि यहाँ पर जो है किसी एक दूरी पर एक्स, किसी एक दूरी एक्स वन पर जो है हमको दीप्त फ्रिंज मिल रही है, फिर जो है किसी दूसरी दूरी एक्स टू पर जो है हमको अदीप्त फ्रिंज मिल रही है, उसके बाद में किसी तीसरी दूरी एक्स थ्री पर जो है हमको फिर से दीप्त फ्रिंज मिल रहा है। यदि हम जो है दीप्त फ्रिंजों की या अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई निकालना चाहें तो हम दो लगातार दीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी जो है अगर नाप लें तो हमको अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई, और यदि हम जो है दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालना चाहते हैं तो दो लगातार अदीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी को अगर हम नापते हैं तो वो हमें दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई के बारे में बताता है। इसी चीज़ को अगर हम यहाँ देखना चाहें तो हमको समझ में आता है कि ये दीप्त फ्रिंजें हैं और ये अदीप्त फ्रिंजें हैं, तो हम दो, दो अदीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी अगर नाप लें तो हमको दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई समझ में आ जाती है। इसके लिए जो है हम सूत्र लगाएंगे तो x, x n minus x n minus one, मतलब यह है एंथ दीप्त फ्रिंज और एन माइनस वन दीप्त फ्रिंज दोनों के बीच की दूरी का अगर हम जो है अंतर निकालेंगे तो हमको डी लैम्डा बाई डी मिल जाएगा। और ये जो है ये चौड़ाई है दीप्त फ्रिंजों की। यही जो है हम अगर रिपीट करें किसके लिए, अदीप्त फ्रिंजों के लिए, तो हमको बराबर जो है उतनी ही चौड़ाई मिलती है। इस प्रकार से जो है हम लोगों ने ये निष्कर्ष निकाला कि दीप्त फ्रिंजों और अदीप्त फ्रिंजों के लिए जो है हमको चौड़ाई का मान डी लैम्डा बटा डी मिलता है। ठीक है, अब जो है हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि दो क्रमागत दीप्त या अदीप्त फ्रिंजों की दूरी को फ्रिंज चौड़ाई कहते हैं। आपसे एक, एक अंक का ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि फ्रिंज चौड़ाई किसे कहते हैं। दूसरी बात है दो क्रमागत दीप्त फ्रिंजों के मध्य अदीप्त फ्रिंज होता है, उनकी चौड़ाई से भी जो है हमको दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई मिल सकती है। अब जो है हम लोगों ने बीटा बीटा से जो है इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो बीटा जो सूत्र है उसका हो जाएगा बीटा बराबर लैम्डा डी बटा स्मॉल डी, और ये जो है दीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई के लिए सूत्र हो गया। हम लोगों ने व्यतिकरण की शर्तें देखी हैं और व्यतिकरण की शर्तों से जो है हमें पता है कि हर बार जो है जब हमें दीप्त या अदीप्त फ्रिंज मिलते हैं तो उनकी तीव्रता जो है वो एक बराबर होती है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने समझ ली। यंग के द्विस्लिट एक्सपेरिमेंट के बारे में हम लोगों को संपूर्ण जानकारी मिल चुकी है। हम और भी जो है महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर डिस्कस करते रहेंगे। मिलेंगे हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। Thank you.